अर्थव्यवस्था फेल है, लोकतंत्र खतरे में है। कैसे ही नतीजों के लिए मोदी को 400 सीटें दी गई थी? रवीश, भारत का एक ही ब्रांड है जो दुनिया में चमकता है, लोकतंत्र। अगर उसी में भारत फिसलता हुआ नीचे दिखे तो चिंता कीजिए। इन्हीं पत्रिकाओं के कवर पर दिख रहा है कि दुनिया में कितना नाम हो रहा है, अब क्या क्या छप रहा है। खारिज करने का यही आधार न हो कि कोई फर्क नहीं पड़ता। मोदी को 400 सीटें आएंगी। क्या ऐसे ही नतीजों के लिए 400 सीटें दी गई थी? छह साल बाद अर्थव्यवस्था फेल है। इस दौरान जिनकी जिंदगी बर्बाद हुई उसे सुधारने में बहुत वक्त लग जाएगा। आप प्रधानमंत्री से लेकर मुख्यमंत्री की भाषा देखिए, एक समुदाय के लिए अलग से विशेषण होता है, उनका संबोधन खास तरह से किया जाना लगा है। पिछले पाँच साल लगातार हमारी सोच को खंड खंड कर दिया गया, अब भाषा भी बढ़ गई है। संवैधानिक पदों पर बैठे लोग मुसलमानों के लिए अलग से भाषा का इस्तेमाल करने लगे हैं। अब एक बार यह स्वीकृत होगा तो हिंदुओं के लिए भी इसी भाषा का इस्तेमाल होगा, क्योंकि हिंदुओं से संवाद की भाषा भी उतनी ही खराब हो गई है। मीडिया ने भारत के लोकतंत्र की छाती पर छुरा भोंका है। लोकतंत्र को सुंदर बनाने की कोई भी लड़ाई बिना मीडिया से लड़े शुरू ही नहीं हो सकती है। मोदी समर्थकों से ही अपील की जा सकती है कि आप बेशक आजीवन उनके समर्थन में रहें, लेकिन ऐसी भाषा और ऐसे बंटवारे का विरोध करते रहें। मुसलमानों से नफरत कहाँ फैलाई जा रही है? हिंदुओं में। एक सुंदर और उदार समाज में जब जहर फैलेगा तो खराबी कहाँ आएगी? ठंडे मन से सोचिए। आपके ही बच्चे भाषा खराब लगेंगे, भाई और पिता बोलने भी लगे हैं। क्या ऐसा हो सकता है कि राजनीति में आप अलोकतांत्रिक भाषा का इस्तेमाल करें और घर आते ही संस्कारी हो जाएं? ऐसा नहीं हो सकता। बोलना शुरू कीजिए, नहीं बोल सकते तो जो बोल रहे हैं उसके साथ खड़े हो जाइए। आपको इस राजनीति ने खराब बनाया है। मैं यही कह सकता हूँ कि आप उसी राजनीति में रहिए, लेकिन अच्छे बन जाइए। आप में संभावनाएं हैं, अच्छे दिन तो नहीं आएंगे, आप अच्छे दिन बन जाइए। किसी से वतन परस्ती का सबूत मत मांगिए, ना किसी को कपड़े से पहचानिए। सोचिए अपने प्रधानमंत्री को कितना प्यार किया, अपनों से झगड़ा कर चाहा, उनके लिए सड़कों पर आए और उन्होंने आपको कैसी भाषा दी है। कपड़े से पहचानने की भाषा यह सिर्फ मुसलमान के लिए नहीं है। आप कहीं जाएं और आपको कपड़ों से आंकने जाने लगे तो आप अपमानित महसूस करेंगे कि नहीं? कपड़ों का वर्गीकरण सिर्फ हिंदू और मुसलमान के बीच ही नहीं हो सकता, वो अमीर और गरीब के बीच भी हो सकता है, आपके और मेरे बीच भी हो सकता है। हमें तो यही सिखाया गया है कि फला हमारे रिश्तेदार हैं, पैसे और कपड़े में कम है तो क्या हुआ, खून का रिश्ता नहीं बदल सकता। हिंदू और मुसलमान का इस भारत से खून का रिश्ता है, कपड़ों का नहीं है। याद कीजिए, आप कहीं जाएं और आपके कपड़ों से बारे में आपके अंदाजा लगाए जाने लगे तो आप उस वाक्य को नहीं भूल पाएंगे। याद करते ही कितनी पीड़ा होती है। फिल्मों में ही ऐसे दृश्य देखकर हम सबकी आंखों में आंसू आ जाते हैं जब सेठ हमारे कपड़ों में झांकता था, उनमें लगे पैबंद की तरफ देखता था। कपड़ों से देखे जाने का दृश्य क्रूर होता था। अब उसी तरह हमारे प्रधानमंत्री आपके कपड़ों को देखने लगे हैं। मुख्यमंत्री योगी जी मुख्यमंत्री की भाषा नहीं बोल रहे, उनकी भाषा में पुलिस से पिटवाने कुटवाने का भाव खतरनाक है। ऐसी भाषा भाषा नहीं होती है, अवैध हथियार बन जाती है। उनका मुसलमानों के खिलाफ इस्तेमाल होता है तो हिंदुओं के खिलाफ भी होगा। क्या हिंदू किसान और नौजवान या कोई भी इस तरह से आंदोलन नहीं करेगा? करेगा तो उसे वही भाषा मिलेगी जो हिंदुओं के नाम पर मुसलमानों के लिए दी जाती है। समाज हमारा है, अगर यहाँ खराब भाषा का इस्तेमाल होगा तो उसका प्रसाद हर घर में बटेगा। मिलावटी प्रसाद से लोग बीमार पड़ जाते हैं। सोचिएगा एक बार के लिए, मोदी जी को 400 नहीं बल्कि 545 दीजिए, लेकिन उनकी भाषा मत लीजिए। अपनी प्यार वाली भाषा भी 545 के साथ दे दीजिए, भारत बदल जाएगा। देखिए तो, कीचड़ में कमल सुंदरता का प्रतीक था। कांटे पर कमल को देखकर उन्हें अच्छा नहीं लगना चाहिए, जो मोदी जी को 535 देना चाहते हैं। सीएएनआरसी पर बोले अमेरिकी अरबपति, मोदी सरकार मुसलमानों से नागरिकता छीनना चाहती है। अमेरिकी अरबपति एवं समाजसेवी जॉर्ज सोरोस ने कश्मीर और सीएएनआरसी पर मोदी सरकार के रवैये की आलोचना की है। उन्होंने कहा कि प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी भारत को एक हिंदू राष्ट्र बनाना चाहते हैं। दावोस में वर्ल्ड इकोनॉमिक फोरम के एक सत्र को संबोधित करते हुए सोरोस ने कहा कि भारत की नाकामी की सबसे बड़ी वजह उसका राष्ट्रवाद है। उन्होंने कहा कि राष्ट्रवाद फिर से जोर मार रहा है। भारत के लिए सबसे बड़ा और भयावह झटका यह है कि लोकतांत्रिक तरीके से चुनी गई नरेंद्र मोदी सरकार एक हिंदू राष्ट्रवादी देश बनाना चाह रही है। कश्मीर से अनुच्छेद 370 हटाने जाने और नागरिकता कानून पर टिप्पणी करते हुए सोरोस ने कहा कि मोदी ने एक मुस्लिम बहुल अर्थव्यवस्था कश्मीर पर दंडात्मक कार्रवाई की। साथ ही सरकार के फैसलों से वहां रहने वाले लाखों मुसलमानों पर नागरिकता जाने का संकट पैदा हो गया है। इस दौरान सोरोस ने कई राष्ट्रीय अध्यक्षों की आलोचना की। उन्होंने अमेरिकी राष्ट्रपति डोनाल्ड ट्रंप, चीन के राष्ट्रपति शी जिनपिंग और रूस के राष्ट्रपति व्लादिमीर पुतिन को तानाशाह बताया। उन्होंने कहा कि ट्रंप, पुतिन और जिनपिंग जैसे तानाशाही सत्ता पर अपनी अकड़ बनाना चाह रहे हैं। शासकों की इस तरह की सोच में इजाफा हो रहा है। सोरोस ने मौजूदा हालात पर टिप्पणी करते हुए कहा कि सिविल सोसाइटी में लगातार गिरावट आ रही है, मानवता कम होती जा रही है। इस वक्त हम इतिहास के बदलाव के दौर से गुजर रहे हैं। खुले समाज की अवधारणा खतरे में है। बता दें कि 90 वर्षीय जॉर्ज सोरोस अमेरिका के एक जाने माने निवेशक हैं और उन्होंने शेयर बाजार से अरबों डॉलर की कमाई की है। सोरोस एक नई यूनिवर्सिटी नेटवर्क में एक अरब डॉलर डोनेट करने जा रहे हैं। वो इसे अपने जीवन का सबसे अहम प्रोजेक्ट बताते हैं।
करप्शन इंडेक्स में भारत दो पायदान फिसला। पीएम मोदी खा भी रहे हैं और खिला भी रहे हैं। ना खाऊंगा ना खाने दूंगा के वादे के साथ केंद्र की सत्ता पर काबिज हुई मोदी सरकार भ्रष्टाचार पर लगाम कसने में नाकाम नजर आ रही है। ट्रांसपेरेंसी इंटरनेशनल द्वारा किए गए एक ताजा सर्वे के मुताबिक पिछले एक साल में भारत में भ्रष्टाचार बढ़ा है। भारत भ्रष्ट देशों की सूची में दो पायदान फिसलकर अस्सीवें स्थान पर पहुंच गया है। 2018 में वो अठहत्तरवें स्थान पर था। निष्पक्ष रूप से वैश्विक स्तर पर भ्रष्टाचार का आंकलन करने वाली संस्था ट्रांसपेरेंसी इंटरनेशनल ने दावोस में विश्व आर्थिक मंच की सालाना बैठक के दौरान इस इंडेक्स की रिपोर्ट को जारी किया। रिपोर्ट के मुताबिक भारत का इंडेक्स में कुल स्कोर इकतालीसवां रहा और वह अस्सीवें स्थान पर है। 2018 में भी भारत का स्कोर इकतालीस ही था, तब वो इंडेक्स में उनहत्तर स्थान पर थी। वहीं 2017 के इंडेक्स में भारत 40 अंक के साथ इक्यासीवें स्थान पर था। इससे पहले 2016 में भारत इस इंडेक्स में उनासीवें स्थान पर था। इस इंडेक्स में सार्वजनिक क्षेत्र के भ्रष्टाचार के मामले में 180 देशों को रखा गया था, जिसमें Finland, Singapore, Sweden, Switzerland, Norway, Netherlands, Germany और लग्जमबर्ग टॉप 10 में शामिल रहे। यानी ये सारे देश सबसे ईमानदारी वाले देश हैं। वहीं पड़ोसी मुल्कों की बात करें तो पाकिस्तान को इंडेक्स में 120वां स्थान मिला और बांग्लादेश को महज 26 अंकों के साथ एक सौ छियालीसवां स्थान। भारत के साथ साथ चीन, घना, बेनिन और मोरक्को को भी 41 मिला है स्कोर। यह सूची शून्य से 100 अंक तक के आधारों पे बनती है। शून्य अंक हासिल करने वाले देश सबसे भ्रष्ट और 100 अंक हासिल करने वाला देश सबसे ईमानदार होगा। दुनिया के दो तिहाई देशों ने इस साल 50 से कम अंक हासिल किए हैं और इंडेक्स का औसत स्कोर तिरालीस है। रिपोर्ट में यह भी बताया गया है कि भारत में भ्रष्टाचार क्यों कम नहीं हो रहा है। रिपोर्ट में कहा गया है कि भारत जैसे लोकतांत्रिक देश में भी चुनावी फंडिंग अपारदर्शी होने, सरकारी निर्णय में रसूख वाले लोगों की दखलंदाजी और ताकतवर कॉरपोरेट समूहों की लॉबिंग की वजह से भ्रष्टाचार कम नहीं हो पा रहा है। जिस एयर इंडिया को घाटे में बताकर बेच रही मोदी सरकार, उसे पीयूष गोयल खरीदना चाहते हैं। क्यों? देश की अर्थव्यवस्था और जीडीपी का दिवालिया निकालने के बाद अब पीएम मोदी के मंत्री के मंत्री सरकारी कंपनियों को बेचने और खरीदने तक की बात करने लगे हैं। भारी कर्ज में डूब चुकी सरकारी विमानन कंपनी एयर इंडिया को मोदी सरकार बेचने की पूरी कोशिश कर रही है। गुरुवार को रेल और वाणिज्य मंत्री पीयूष गोयल ने कहा कि अगर वह मंत्री नहीं होते तो एयर इंडिया को खरीदने के लिए बोली लगा रहे होते। पीयूष गोयल गुरुवार ओस डावोस में वर्ल्ड इकोनॉमिक फोरम में पहुंचकर बोल रहे थे। इस दौरान भारत का रणनीतिक दृष्टिकोण विषय पर बोलते हुए गोयल ने कहा कि अगर मैं मंत्री ना होता तो एयर इंडिया के लिए बोली लगाता होता। एयर इंडिया के पास दुनिया भर में सबसे बाइलेटरल सहयोगी है। मेरे विचार में बेहतर प्रबंधक और कार्यक्षमता के साथ एयर इंडिया के ढेरों अच्छे विमानों को इस्तेमाल कर हो सकता है।
इससे बायलेटरल के लिए जरिए दुनिया भर में अच्छी संभावनाएं बन सकती हैं। मेरी दृष्टि से वह सोने की खान से कम नहीं है। पिछले साल दिसंबर में एयर इंडिया के एक सीनियर अधिकारी बोल चुके हैं कि एयर इंडिया के लिए जल्द ही अगले जून तक कोई ठोस समाधान नहीं निकाला गया तो ये राष्ट्रीय विमान कंपनी बंद हो जाएगी। बता दें कि मोदी सरकार में सरकारी कंपनी बीएसएनएल, एमटीएल बर्बाद होने के बाद अब देश की सबसे बड़ी सरकारी विमानन कंपनी एयर इंडिया अगले छह महीने में बंद हो सकती है। गौरतलब है कि 30 दिसंबर को मोदी सरकार पर कटाक्ष करते हुए एयर इंडिया के वरिष्ठ अधिकारी ने कहा था कि टुकड़ों में व्यवस्था करने से काम नहीं चलेगा। अधिकारी ने यह भी कहा कि खड़े किए जा चुके 12 विमानों को दोबारा उड़ाए जाने के लिए भी फंड की जरूरत है। जल्दी फंड नहीं मिला तो एयर इंडिया का भी हाल जेट एयरवेज जैसा हो सकता है। कर्ज के बोझ में दबी सरकारी एयरलाइन कंपनी को अगर कोई जल्द खरीदार नहीं मिला तो जून तक बंद हो सकती है। अधिकारी ने कहा था, हमने संचालन आवश्यकताओं के लिए सरकार से 2400 करोड़ रुपए की मांग की थी, लेकिन सरकार ने केवल 500 करोड़ रुपए पर हामी भरी है, जबकि यूपीए की मनमोहन सरकार ने 2012 में एयर इंडिया को 10 साल के लिए अगले 30,000 करोड़ रुपए देने की मदद की घोषणा की थी। छह साल में भारतीय अर्थव्यवस्था सबसे बुरे दौर से गुजर रही है। खास बात यह है कि छह साल से केंद्र की सत्ता में बीजेपी की मोदी सरकार काबिज है। सरकारी कंपनियों को बेचे जाने के सवाल पर पीयूष गोयल ने सारा ठिकरा पिछली सरकारों पर फोड़ दिया। उन्होंने कहा, पहले कार्यकाल में मोदी सरकार को खस्ताहाल अर्थव्यवस्था मिली थी, अब अर्थव्यवस्था को पटरी पर लाने के लिए जरूरी कदम उठाए जा रहे हैं। 2014 में जब मोदी को सत्ता मिली थी तब भारत की जीडीपी 7.4 प्रतिशत थी। छह साल सरकार चलाने के बाद मोदी सरकार में अब भारत की जीडीपी 5 प्रतिशत पर आ लुढ़क चुकी है। इसके बावजूद वित्त मंत्री रह चुके पीयूष गोयल पिछली सरकार पर आरोप लगा रहे हैं। कैलाश विजयवर्गीय का पोहा ज्ञान, विपक्ष ने साधा निशाना, सोशल मीडिया पर चुटकी। पोहा खाते हुए देखकर बांग्लादेशियों की पहचान करने वाले बीजेपी नेता कैलाश विजयवर्गीय को बयान चर्चा का विषय बन गया है। सोशल मीडिया यूजर्स पोहा मीम बांट रहे हैं तो विपक्ष ने जोरदार निशाना साधा है। कांग्रेस पार्टी ने कहा है कि पीएम मोदी कपड़ों से लोगों की पहचान कर लेते हैं तो विजयवर्गीय पोहा खिलाकर देख लेते हैं, इसलिए देश को अब इंटेलिजेंस की जरूरत नहीं है। सोशल मीडिया पर कई लोगों ने चुटकी लेते हुए लिखा, सीएनआरसी के लिए कागज मांगने की जरूरत नहीं है, सबको पोहा खिलाकर पहचान कर ली जाएगी। असदुद्दीन ओवैसी ने ट्विटर पर लिखा, मजदूर पोहा ना खाएं, सिर्फ हलवा और हलवा ही खाएं, तभी वे भारत के नागरिक कहे जाएंगे, नहीं तो। गौरतलब है कि बजट दस्तावेज के प्रकाशन के दौरान हलवा सेरेमनी को लेकर भी ओवैसी की चुटकी ली गई थी। कांग्रेस नेता अभिषेक मनु सिंघवी ने कहा, बीजेपी जब सत्ता में आई है, भारतीय राजनीति में खाना बहुत अधिक महत्वपूर्ण विषय हो गया है।
राजनीति के जानकारों, विद्वानों और शोध करने वालों के लिए भोजन का बखान अच्छा विषय हो सकता है। जाइए इस विषय को चुन लीजिए, इससे पहले कि कोई और उठा ले। कांग्रेस नेता राशिद अलवी ने एक टीवी चैनल से कहा, देश की जो बड़ी समस्या है बेरोजगारी, महंगाई, अर्थव्यवस्था की खराब हालत, इन पर सरकार की कोई नजर नहीं है। उनकी नजर है मजदूर क्या खा रहा है, वे इससे पहचान कर लेते हैं कि मजदूर क्या कर रहा है और कि वो कौन है और क्या है। इस देश को शायद इंटेलिजेंस की जरूरत नहीं है। भारतीय जनता पार्टी के लोग इसमें समक्ष हैं कि कपड़ा और खाने से ही पहचान कर लेंगे कि कौन क्या है। बहुत दुर्भाग्यपूर्ण है देश को किस दिशा में ले जाया जा रहा है। ऐसा लगता है कि देश की जनता ने इन लोगों के साथ सत्ता देकर सबसे बड़ी गलती कर दी है। वरिष्ठ वकील प्रशांत भूषण ने पोहे को बीजेपी के पूर्व अध्यक्ष शाह की पसंद बताने वाली खबर को शेयर करते हुए लिखा, शाह पोहा खाते हैं। उनके साथ विजयवर्गीय कहते हैं कि पोहा खाने वाले बांग्लादेशी है। क्या वे शाह को लेकर उनको बाहर करने के लिए कैंपेन चलाएंगे या उन्हें सीए के माध्यम से नागरिकता देंगे? कैलाश विजयवर्गीय के बयान पर केंद्रीय मंत्री प्रकाश जावड़ेकर ने भी चुटकी ली। उन्होंने कहा, मैं भी पोहा खाता हूँ, आपको भी खिलाऊंगा। इससे राष्ट्रीयता का पता नहीं चलता है। इस मुद्दे पर बात करने का कोई मतलब नहीं है। सोशल मीडिया यूजर्स पोहे को लेकर खूब मीम शेयर कर रहे हैं। कुछ यूजर्स ने इसे एनआरसी का समाधान बताया तो कई यूजर्स वीवीएस लक्ष्मण और गौतम गंभीर की तस्वीर शेयर कर रहे हैं, जिसमें वे पोहा जलेबी खाते दिख रहे हैं। इसके अलावा भी लोग कई फनी ट्वीट कर रहे हैं।
माइंड द न्यूज़ रूम की report. Thank you for watching our video. अगर आपको हमारी वीडियो पसंद आई हो तो इसे लाइक ज़रूर करें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें।